और बड़ी जानकारी गुरुग्राम से सामने आ रही है जहांके कादीपूर इंडस्ट्रिल एरिया में फैक्टरी में अचानक ही गैस का रिसाब हुआ है गैस लीकेज के चलते प्रसाशन ने फैक्टरीय रिलाके को खाली करा दिया है और दंकल विभाग और सिवल डिफेंस की टीम मौके पर मौजूद है अमोनिया गैस का ये रिसाब बताया जा रहा है पिछले काफी समय से ये कंपनी खाली पड़ी हुई थी बारिश का बानी भरने से कंपनी से ये गैस लीक हुई है उस्पकी बड़ी जानकारी सामने आ रही है हम जानकारी लेंगे जी मेरिया संबाद आता देवेंद्र भारत्वा जमारे साथ जड़ गया है देवेंद्र क्या अपडेट देखिए बिल्कुल गुरुगराम के सेक्टर दस्तित जो कादिपूर इंड़स्ट्रिल एरिया है वहाँ ये गैस लीकेज हुई है और एमोन प्रशाशन की टीम मोके पर है और जो क्योंकि ये एक छोटा इंड़स्ट्रिल एरिया है लेकिन इसको पूरी तरह से खाली करा लिया गया है फिलहाल कोशिश यही है कि जो लीकेज है उसको किसी तरह से कंट्रोल में किया जाए हलाकि अभी ही जो आसपास का इलाका है वो प गयास का रिसाव हुआ है क्या अंदाजा लग पाया है कि कितने अलाके में ये गयास अभी पहली है आदेखिए आसपास के करीब 200-500 मीटर एरिया में इसकी जो दिकत थी वो लोगों को हो रही थी और उसी के बाद इसकी जानकारी परशरशन को दी गई फिलहाल आसपास जो लोगों को इससे नुकसान ना हो उसको लेकर भी NDRF की तरफ से कुछ ऐसे पॉर्डर्स और ऐसे एक्यूपमेंट्स हैं जिनके मार्फत इस गैस की जो शक्ति है उसको कम किया जा सके जिससे लोगों को नुकसान ना हो सके जे देविंद्र कितना पॉसेंटेज इससे साइड इफेक्ट या फिर इस गैस के रिसाव के बाद लोगों में सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं आदे कि आमोमन तोर पर अमोनिया गैस का प्रियोग है वो कपड़े के सफाई के लिए उसके रंग को और ज्यादा करने के लिए को किया जाता है और लेकिन जिस तरह से इस गैस का लेकेज हुआ तो फिलहाल कहीं न कहीं लोगों के लिए नुकसान भी हो सकता है क्योंकि इसका ज्यादा रिसाव लोगों के लिए खतरनाक हो सकता है जिससे लोगों के फेफडों की दिक्कत आ सकती है सांस की लेने में दिक्कत आ सकती है आखों में दिक्कत आ सकती है तो लोगों को नुक्सान ना हो फिलहाल जिस तरह से लोगों की आखों में जलन और उनकों सांस लेने में जो दिक्कत हो रही थी तो उसके देवेंद्र फिलहाल बहुत शुक्री आपका तमाम जानकारी हम तक बहुत जाने के लिए